अपनी कलम से लिख दूं वो लफ्ज हो तुम, अपनी कलम से लिख दूं वो लफ्ज हो तुम, अपने दिमाग से सोच लूं वो ख्याल हो तुम, अपनी दुआओं में मांग लूं वो मन्नत हो तुम, और अपने दिल में रख लूं ऐसी चाहत हो तुम। तुम मतलब जो ये क्लास को देख रहा है, और अगर ऐसी चाहत ना होते आप हमारे तो फिर हम रात के 12 बजे इस क्लास को क्यों रिकॉर्ड करते, है ना। और बहुत से बच्चों के ऐसे कमेंट आए हैं जो बिल्कुल आखिरी उम्मीद में जी रहे हैं, उनकी उम्मीद पूरा होगी हमसे, क्योंकि मैंने ना किसी से अगर प्रॉमिस किया है तो पूरा किया है, भले उसके लिए मुझे कई रातें खोनी पड़ी हूँ। जैसे आज की रात तो ऐसे बीतेगी क्योंकि कई क्लासें इस तरीके के रिकॉर्ड होंगी। ऐसे बच्चों के जो दर्द हैं ये परसेंटेज वाले टॉपिक से थे, तो मैंने कहा कि आज मैं इनकी दर्द की दवाई जरूर लेके आऊँगा। और परसेंटेज का बिल्कुल बहुत ही स्टार्टिंग का वीडियो मैंने आज यहाँ पे बनाने का निश्चय किया। वैसे तो लाइव क्लासें चलती, बट ये वीडियो बना रहा हूँ। चलो देखो, हाँ तो आज हम बिल्कुल स्टार्टिंग से परसेंटेज पढ़ने वाले हैं, बिल्कुल शुरू से, एकदम जीरो से। क्लास को पूरा एंड तक देखना है। अगर आपकी भी ऐसे ही उम्मीदें हैं और मैथ आपको नहीं आती है तो पूरा आपको देखना है। जवाब दीजिए पहला सवाल। फर्स्ट में अगर सी सही है तो आप कमेंट में 1C लिख सकते हैं, अगर डी सही है तो 1D, ए है तो 1A, इस तरीके के आप कमेंट करेंगे। मैं थोड़ा जल्दी जल्दी बोल रहा हूँ, का हो नहीं ना? बढ़िया है ना, सही चल रहा है? चलो देखो, तो आइए इनको हल करना बताता हूँ। बहुत आसान तरीका है यार, बहुत सिंपल सा। आपको दी गई संख्या उतार लेना है बिल्कुल प्यार से, इज्जत से, और का की जगह पे गुणा लगाना है। 40 वैसे भी लिखना, जो भी गिनती रहेगी, प्रतिशत का चिन्ह हटा देना है, नीचे 100 से भाग कर देना है। एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, दूसर के जीरो से दूसर का वाला कैंसिल, 27 का 4 से मल्टीपल कर देना है। 4 7 28 का 8 हासिल 2, 4 दूना 8 2 10, ये आंसर हो गया। आप कह सकते हो कि 1 का सी सही था। कितना आसान था बताओ, लिख लीजिए, मैं हट गया सामने से। तो काहे को कहते हो यार कि हम आखिरी उम्मीद हैं? जिंदगी में बहुत उम्मीद है बाबू, जिंदगी बहुत बड़ी है, दुनिया बहुत बड़ी है। ऐसा नहीं है कि कोई एक इंसान आपकी आखिरी उम्मीद हो सकता है। ऐसे तो करते हो आप जिससे दिल लगा लेते हो, भावनाओं में जुड़ जाते हो, ये आपकी आखिरी उम्मीद होती है। और याद रखना, कोई इंसान जितना ही आपके लिए स्पेशल होगा वो आपको उतने ही स्पेशल मौके पे धोखा देगा। इसलिए आत्मनिर्भर बनो, किसी के भरोसे नहीं। चलो देखो, 560 का 80% क्या है? अगर आपको लगता है कि डी वाला है तो आप 2D लिखिए कमेंट में, अगर ए लग रहा है तो 2A, जो भी ऑप्शन है क्वेश्चन के साथ ऐसे करिए। मैं जल्दी जल्दी बोलता हूं, मैं थोड़ा रुक रुक के बोलूंगा। चलो देखो, सबसे पहले दी गई संख्या को लिखना है वैसे ही बिल्कुल इज्जत के साथ।
फिर गुणा का चिन्ह लगाना है, जो नंबर जितना परसेंट निकालना है उसको लिखना है, परसेंट का चिन्ह हटा के और 100 से भाग करना है, बस यही तो क्या और कुछ इतना ही। देखना आगे, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, दूसर के जीरो से ये कैंसिल, एंड ये 56 का मल्टीपल 8 टाइम होगा, तो 8 6 जा 48, कैरी आया 4, और 8 5 जा 40, 40 और 4 48। कुछ गड़बड़ हो रहा है क्या यार? देखो भाई, 8 6 48, हासिल 4, 8 पंचे 40, 4 44, सही तो है। इसमें कोई भी ऑप्शन नहीं सही है, इसमें कोई भी ऑप्शन नहीं सही है। ओके चलिए, ये सारे ऑप्शन गलत, तरीका सीखो बस। तीसरा में कौन सा सही है बताइए, थर्ड ए, थर्ड बी या थर्ड सी? मैं रुक रुक के बोल रहा हूं, कोई दिक्कत नहीं। चलो वेरी गुड, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे बच्चे। चलो देखो 10 मिनट के अंदर 5 क्वेश्चन। सबसे पहले दी गई नंबर को ऐसे प्यार से लिख लेंगे इज्जत के साथ, और परसेंटेज के साथ में जो गिनती है उसको लिख लेंगे। परसेंटेज के चिन्ह हटा के 100 से भाग करेंगे, सही है इतना। एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, दूसर के से दूसर का भी कर सकते हो। अभी सिर्फ ऐसे नहीं मिलेगा जो हलवा जैसे मिल रहा है, लप लपाए ले रहे हो भैया हो। अब आगे ऐसे 0 0 नहीं कैंसिल होगा। अभी वो क्वेश्चन आ रहा है, थोड़ा सब्र रखो, तसल्ली रखो। 2 6 12 2 हासिल 1, 2 दूना 4 1 5 और 2 1 कम 2। अगर शुरू में मीठी गोली खिला दी गई तो इसका मतलब थोड़ा ही आगे मीठा मीठा है। जिन लोगों को ब्याह होता है उनसे पूछो, जिस दिन होता है कितना खुशी का माहौल रहता है, घर परिवार रिश्तेदार सब में। मीठी गोली उसी दिन मिलती है, बाकी पूरी जिंदगी फिर कड़वी वाली मिलती है, फिर बड़ा दुख होता है। अरे मेरा नहीं हुआ, हमारे साथी लोग का अनुभव है, बताते हैं, हम भी सुन लेते हैं, उसी में मजा ले लेते हैं थोड़ा थोड़ा कि चलो तुम लोग झेल रहे हो। आगे अगला, बाकी बात बीच बीच में बताएंगे। इसका 10% आप कमेंट करेंगे, मैं नहीं बताऊंगा। चलो आइए अगला मैं बताऊंगा इसको, ये वैसे नहीं होगा जैसे अब तक हो रहा था 0 0। हाँ तो इसको क्या करेंगे, सबसे पहले वो नंबर लिख लेंगे जो भी है, इंटू 25 है तो 25, परसेंट का चिन्ह हटाएंगे, साथ ही मेरे 100 से भाग करेंगे, ठीक है। इनको डिवाइड करो, 25 1 जा 25 4 जा, ठीक है। अब ये 4 पे डिवाइड होगा तो 4 6 24, 1 बचेगा, हो जाएगा 14, 4 3 12, बचेगा 2, 4 फतेह 28, यानी 637, है ना। देखो थोड़ा सा तरीका अलग था ना।
कोई दिक्कत नहीं। हाँ, तो मैं बता रहा था शादी वाला माहौल की बात। हमारे एक दोस्त शुक्ला जी, अभी उनकी शादी हुई हाल ही में, अपनी लवर के साथ हुई है। तो उनसे मैंने पूछा एक दिन ऐसे, कहा भाई तुम तो पा गए जो पाना चाहते थे, जिंदगी तुम्हारी तलाश पूरी हो गई, अब बताओ कैसे चल रहा है, बढ़िया है, शादी वादी करना चाहिए कि नहीं? तो कह रहा हाँ करना चाहिए। हमने कहा काहे को, गड़बड़ नहीं है कुछ का, मैंने तो सुना था। तो कह रहा अरे हम सोच रहे हैं जब हम झेल रहे हैं तो तुम काहे को खुश रहो। कुछ सीखा ना, ऐसा नहीं कि हर जगह हर कोई झेलता, बट ज्यादातर लोगों का अनुभव ऐसा होता है। 97 25 48, इसका क्या करना, 75% देखना है यहाँ पे ध्यान से, पहले 75% हटाएंगे 100 से भाग, ठीक है। ये बहुत समझने वाला क्वेश्चन है। इसको 25 से डिवाइड करोगे, 25 3 75, 25 चौका 100, ये 4 से डिवाइड होगा ऊपर वाला, ठीक है। देखो ये 4 से ये पूरा डिवाइड होगा, 4 दूना 8, हाफिल एक ही हो गया 17, 4 चौक 16, हाफिल एक ही होएगा 12, 4 3 12, ठीक खत्म। 4 एकम 4, एक बचा होगा 14, 4 3 12, 2 बचा होगा 28, 4 7 28। इसको 3 से गुणा करना है जो नीचे आया है, 24 31 37 को 3 से गुणा करना है बाबू, ठीक है, कर लोगे। 3 7 21, 3 7 21 का एक कलर होएगा ही, हासिल 2, 3 त्रिका 9 2 11, 3 7 21 के एक हासिल 2, 3 त्रिका 9 2 11, हासिल 1, 3 एकम 3 1 4 और 3 एकम 3, 3 चौक 12, हासिल 1, 3 दूना 6 1 7। देख लीजिएगा कहीं हासिल वगैरह तो नहीं छोड़ दिया, बाकी सही है। यानी 9,72,548 का 9,72,548 का 75% होगा 7,23,411। यानी आप ये समझ लो कि अगर आप कोई कार खरीदने जा रहे हो, छोटी सी नॉर्मल सस्ती सी, जिसका एक्स शोरूम प्राइस है मतलब 9,72,000 और 548, मान लीजिए कि आपको शोरूम वाले कहें कि आपको सर केवल 75% पेमेंट करना है बस, बाकी आपका जो है ऑफर मिल जाएगा। तो इसका मतलब आपको 75% अगर पेमेंट करने को बोलें तो आप जान लो कि 7,23,411 पेमेंट करना है। समझ गए ना? ये सब सीखे रहो तभी तो आगे चल के काम आएगा। बढ़िया ना, कोई दिक्कत ना? चलिए, कोई परेशानी तो बता दो। तो इस तरीके का देखिए 10 मिनट के अंदर हमने आपको क्या क्या नहीं सिखा दिया। आज का सवाल आपके लिए है कि रोमन संख्या में यल का मान बताइए, रोमन संख्या में डी का मान बताओ, रोमन संख्या में यम का मान बताइए, और रोमन संख्या में ही आप मुझे यल एक्स का मान बताइए। और हाँ, एक लास्ट क्वेश्चन, ये XXX तो तुमने बहुत सुना होगा, सरकार ने बैन भी कर दिया था, अभी जान रहे हो क्या बोल रहा हूं? नहीं जान पाए, जान रहे हो। चलो, तो 4 बार जो एक्स होता है, ये 4 बार एक्स का मतलब क्या होता है? ये 4 बार एक्स क्या रोमन अंक में किसी मतलब चीज को, किसी नंबर को ये डिनोट करता है? बताना जरूर। और ये वीडियो शेयर करना खूब दबा के, ठीक है? बस इतना ही, धन्यवाद। तो मेरी पहली चाहत बने रहना ऐसे जैसे मैंने शुरू में कहा था, इसलिए वीडियो को शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा, जिससे आपको रोज क्लास मिल सके फ्री घर बैठे।